Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको singular और plural noun के बारे में बताऊंगी। Singular और plural noun का कॉन्सेप्ट बच्चों को केजी क्लास में सिखा दिया जाता है और केजी क्लास में सिर्फ बच्चों को एस और ई एस के रूल्स ही सिखा दिए जाते हैं। Singular से plural फॉर्म बनाते हुए किस वर्ड के साथ हमें एस लगाना है और किस वर्ड के साथ हमें ई एस, इसके कुछ रूल्स होते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगी कि singular noun क्या होता है। Singular noun refers to one person, place और थिंग। Singular noun में वन पर्सन, प्लेस और थिंग की बात की जाती है, जैसे कैट, मैंगो, हाउस। इसमें किसी भी वर्ड के साथ एस या ई एस नहीं लगता। Plural noun. Plural noun refers to more than one person, place और थिंग। Plural noun में हम वन पर्सन से ज़्यादा की बात करते हैं। इसमें दो जने भी हो सकते हैं, तीन जने या इससे अधिक जने भी हो सकते हैं। जैसे कैट्स, कैट्स दो, तीन, चार, कितनी भी कैट्स हो सकती हैं। हाउसेस, मैंगोज। अब मैं आपको ये बताऊंगी singular से plural noun बनाते वक्त हम किन वर्ड्स के साथ ई एस लगाते हैं। जैसे सी एच, किसी भी वर्ड के लास्ट में जब सी एच आता है तो हम उसके साथ ई एस लगाते हैं। एस एच, किसी भी वर्ड के लास्ट में जब एस एच आता है तो हम उस वर्ड के साथ भी उसकी plural फॉर्म में ई एस लगाते हैं। किसी भी वर्ड के लास्ट में जब एक्स आता है तो भी हम उस वर्ड के लास्ट में ई एस लगाते हैं। किसी भी वर्ड के लास्ट में जब जेड आता है तो हम उसकी plural फॉर्म बनाते वक्त ई एस लगाते हैं। और किसी भी वर्ड के लास्ट में अगर ओ हो तो हम उसकी plural फॉर्म में ई एस लगाते हैं। और किसी भी वर्ड के लास्ट में अगर एस हो तो भी हम उसकी plural फॉर्म बनाते वक्त ई एस लगाते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे वॉच, वॉच में सी एच है तो हम इसकी plural फॉर्म बनाते वक्त ई एस ऐड कर देंगे। बॉक्स, बॉक्स में एक्स है तो हम इसकी plural फॉर्म बनाते वक्त यहाँ ई एस ऐड करेंगे। क्विज, क्विज में जेड है तो हम इसकी plural फॉर्म बनाते वक्त ई एस ऐड करेंगे। विश, विश में एस एच है तो इसकी plural फॉर्म बनाते वक्त हम इसमें ई एस ऐड करेंगे। गैस, गैस के लास्ट में एस है तो इसकी plural फॉर्म बनाते वक्त हम इसमें भी ई एस ऐड करेंगे। मैंगो में ओ है लास्ट में तो इसकी plural फॉर्म बनाते वक्त हम लास्ट में ई एस ऐड करेंगे। अब ई एस के रूल सिखाने के बाद मैं आपको एस के रूल बताती हूँ। कैट का कैट्स, सिंपल, किसी भी वर्ड के लास्ट में एस लगा दिया जाए तो वो plural फॉर्म बन जाती है। डॉग का डॉग्स, एप्पल का एप्पल्स, बुक का बुक्स।
अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।